नमस्कार मित्रों, मैं HIMANSHU VERMA आप सभी का अपने YouTube channel POLYTECHNIC CLASSES में स्वागत करता हूं। मित्रों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं आपको GENERAL ENGINEERING पढ़ा रहा हूं। GENERAL ENGINEERING में मैं आज आपका लेक्चर नंबर थ्री स्टार्ट करने वाला हूं। लेक्चर नंबर थ्री में मैं आपको पहला चैप्टर आज पूरा समाप्त कर दूंगा, जिसमें, अ, जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल में मैं मटेरियल्स पढ़ा रहा था, तो कुछ पहले लेक्चर में पढ़ा दिए थे मटेरियल, कुछ दूसरे लेक्चर में पढ़ा दिए थे। अब बाकी जो बचे हुए हैं आज मैं आपको पढ़ा दूंगा। तो आपका जो आज कंस्ट्रक्शन मटेरियल में जो आज का पार्ट है वह है आपका प्रकाष्ठ या टिम्बर, है ना, या आप इन लकड़ी कह सकते हैं जनरल भाषा में, लेकिन आप इसको प्रकाष्ठ ही कहें इंजीनियरिंग लैंग्वेज में, क्योंकि जो, अ, लकड़ी है वह जब हम, अ, बिल्डिंग्स में यूज करते हैं, भवनों में यूज करते हैं, ठीक है, तो उसको इमारती लकड़ी या प्रकाष्ठ बोला जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है किस प्रकार से आपका लकड़ी तैयार की जाती है, पेड़ों से काट के अलग की जाती है और इन गुटकों के फॉर्म में छोटे-छोटे, है ना, इस तरीके से बिल्डिंग के लिए तैयार करते हैं वुडन को। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो इसकी डेफिनेशन प्रकाष्ठ की बहुत सिंपल सी है। पेड़ों को गिराकर टहनियों छाल को हटाकर प्राप्त की गई लकड़ी क्या कहलाती है? प्रकाष्ठ कहलाती है। अब प्रकाष्ठ के गुण क्या हैं? देखिए, लकड़ी में जब आप कील ठोकते हैं तो वह फटनी नहीं चाहिए, रेशे बहुत साफ-साफ होने चाहिए, लकड़ी बहुत हार्ड होनी चाहिए, उसमें पक्का होना चाहिए, उसमें मज्ज रश्मियाँ, मज्ज रश्मियाँ क्या होती हैं? जो उसमें रेशे होते हैं, लाइंस होती हैं, वो बहुत स्मूथ होनी चाहिए, टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, और प्रकाश के चीरते समय आरे के दांत इधर उधर नहीं मारने चाहिए, वो तो खैर जब चिराई के होती है उसकी तब समझ में आता है। ठीक है, नई कटी हुई लकड़ी से भीनी भीनी गंध आनी चाहिए, ऐसा नहीं हो कि उसमें, अ, पहले से दीमक लगा हो, है ना, टर्माइट लगा हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, और दो टुकड़े अगर आपस में, अ, टकरा रहे हैं तो एक मेटलिक साउंड प्रोड्यूस होनी चाहिए, साउंड अच्छी प्रोड्यूस होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि दो टुकड़े करो तो उसमें साउंड ही ना हो, है ना, जब दो टुकड़े आपस में आप टकरा रहे हैं तो उसमें साउंड ही प्रोड्यूस ना हो। ठीक है, और एक बात, जब लकड़ी पक जाए तो पूरी तरीके से उसमें ऐसा नहीं हो कि उसमें से पानी निकल रहा है या उसका रस निकल रहा है, उसमें दोष नहीं होना चाहिए, जैसे गांठें हैं, मोड़ हैं, इस प्रकार के कोई दोष नहीं होने चाहिए। और लकड़ी के जितने भी टुकड़े हों वह अधिक गहरे रंग के होने चाहिए और प्लस वेट में भारी होनी चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं कि लकड़ी में जो वार्षिक वलय होते हैं, एनुअल रिंग्स होते हैं, जिनके बारे में भी आगे मैं बताऊंगा, वह आपके प्रॉपर होने चाहिए। एनुअल रिंग से क्या पता चलता है कि वृक्ष जो है वो कितना दिन का पुराना है, एक छल्ला एक साल का होता है। ठीक है, अब प्रकाष्ठ का उपयोग किस में करते हैं? आपका भवन में करते हैं, राफ्टर, धरन, है ना, घरेलू में स्तंभ, पुल, रेलवे स्लीपर, हर चीज़ में इसका इस्तेमाल होता है, है ना, विंडो बनाते हैं, दरवाजे बनाते हैं, इन सब में होता है। ठीक है, बाकी आपकी फलों की पैकिंग, प्लाई बनाने में, है ना, दरवाजे बनाने में, विंडो बनाने में, वेंटिलेटर बनाने में, है ना, इनमें सब में इस्तेमाल होता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं पार्टीशन दीवार। जब हमें आपने देखा होगा प्लाई की पार्टीशन दीवार ऑफिसेज में बनाते हैं तो वहाँ पर लकड़ी का इस्तेमाल होता है, मेस में बनाते हैं, हॉस्टल रूम्स में बनाए जाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि इस प्रकाष्ठ की संरचना क्या होती है, स्ट्रक्चर ऑफ टिम्बर। तो इसको मैं फिगर से आपको बताऊंगा। तो देखिए ये आपका एक लट्ठा है, लट्ठे को हमने क्रॉस सेक्शन है उसका, उसको चीर दिया है, उसका क्रॉस सेक्शन क्या क्या होता है इसका पार्ट। तो ये आपकी बाहर की छाल है तो आउटर बार्क है, देखिए आउटर बार्क है, यहाँ पर ये सैपवुड है, ठीक है, ये हार्टवुड है, ये आपका पिथ है, ये इसका इनर बार्क है, ठीक है। ये जो हल्की हल्की रेजेस हैं ये आपकी यहाँ पर ये देखिए ये रेज जो बनी हुई है ये पूरी, ये क्या है, मेडुलरी रेज हैं, ठीक है। और ये आपकी लेयर जो वाइट वाइट सी है, ठीक है, इनर बार्क ये है, ध्यान रखिएगा, ये आपकी जो साइड में काली काली सी है ये इनर बार्क है, और जो बीच का पोर्शन है यह क्या कहलाएगा आपका कैम्बियम लेयर कहलाएगा। ये है आपका बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको आप ध्यान रखिएगा, याद कर लीजिएगा, फिगर की प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इनके बारे में स्टडी करके बताते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। तो देखिए पिथ क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, पिथ क्या है, यह पेड़ का एकदम सेंटर पोर्शन है, ठीक है। इसका निर्माण स्टार्टिंग में ही हो जाता है जब पेड़ विकसित हो रहा होता है, ठीक है। यह इसका रंग जो है बहुत डार्क होता है और यह लकड़ी भी इसकी बहुत कठोर होती है, ठीक है। अंतःकाष्ठ क्या होता है, भीतरी भाग में यह वलय होता है जो मज्जा को घेरे रहता है, ठीक है। इस पर जो एनुअल रिंग्स होती हैं इसके साइड में होती हैं, ठीक है। जो वलय जो हैं अगर स्पष्ट हैं तो इसका मतलब लकड़ी जो है वो मजबूत और टिकाऊ होगी। फिर सैपवुड होता है, एधा परत के नी, ठीक नीचे सैपवुड होता है, यह बहुत मुलायम लकड़ी होती है, ठीक है। कैम्बियम लेयर क्या होती है, कैम्बियम लेयर होती है तने की बाहरी परत होती है, यह बहुत आपकी क्या होती है, मजबूत होती है, मृदु होती है, ठीक है, एधा परत कहलाती है। उसके बाद बात करते हैं एनुअल रिंग्स की, यह क्या करती हैं, सेंट्रलाइज रिंग्स होती हैं ट्री की, और अगर दो रिंग है, दो रिंग के बीच का समय कितना होता है, एक साल का होता है। मेडुलरी रेज क्या होती हैं, या पतले पतले रेशे होते हैं, ठीक है, जो ढाल की तरफ जाते हैं। जितने संख्या में रेशे होंगे उतने ही पेड़ आपके क्या होंगे, मजबूत होंगे, ठीक है। यहाँ पर एनुअल रिंग्स दो बार में कर दिया है, कोई बात नहीं। छाल जो है वो क्या होती है, पेड़ के तने को बाहरी एटमॉस्फेरिक इफेक्ट से बचाने के लिए, है ना। धीरे धीरे जो, जो आपका जो पोर्शन जब बढ़ता है तो छाल धीरे धीरे उसकी मोटाई भी बढ़ती रहती है और बाहर का आवरण हटता रहता है, ठीक है। तो यह वायुमंडलीय प्रभाव से बचाती है।
ठीक है, छाल की जो अंदर की सतह होती है वह बहुत मुलायम और स्मूथ होती है। इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है, उसके अंदर मॉइस्चर को मेंटेन करना होता है। ठीक है, तो हमें छाल का जो प्रकाश में उसमें बिल्डिंग में काम है वो नहीं है, हमें उसके अंदर के पोर्शन का काम है। तो उसमें सबसे बड़ी बात एनुअल रिंग्स बहुत स्पष्ट होनी चाहिए। अब कुछ प्रकार की लकड़ियाँ हैं जो Civil Engineering में उसके फिजिकल टेस्ट हैं या फील्ड टेस्ट हैं, जिसके आधार पर आप लकड़ियों के बारे में जान जाएं कि कौन-कौन सी लकड़ी कौन-कौन सी होती है और कैसी लकड़ी होती है। ठीक है, तो सागौन चौड़ी पत्ती होती है, है ना। लकड़ी गहरे पीले रंग की, गहरे बादामी रंग की होती है। आप तीन चार लकड़ियों के बारे में पढ़ लीजिएगा, मैं यहाँ बहुत सारी लकड़ियों के बारे में आपको बता रहा हूँ। ठीक है, बहुत सारे पेड़ों के बारे में बता रहा हूँ कि कौन सी लकड़ी कहाँ पर और कितनी अच्छी होती है। ठीक है, तो सागौन के बारे में, या चौड़ी पत्ती वाला एक पतझड़ी वृक्ष है, पतझड़ी बोलते हैं जिसमें पत्ते झड़ जाते हैं एक समय आने पर, और जिसके पत्ते झड़ते हैं वह लकड़ी क्या होती है, बहुत स्ट्रांग होती है। ठीक है, अग्निरोधी होती है, लेकिन ऐसा नहीं है, बहुत ज-, ज-, अगर ज़्यादा आग लगी हुई है तो फिर वो जल जाएगा। शीशम, इसकी पत्तियां छोटी गोल निकोलीदार होती हैं, आप लोगों ने देखा होगा। ठीक है, बहुत हार्ड होती है, फर्नीचर में इसका इस्तेमाल किया जाता है। शीशम से चारकोल बनता है और चारकोल से आपका कंस्ट्रक्शन में बिटुमिन का निर्माण किया जाता है। उसके बाद साल, साल गाढ़े भूरे रंग का, रेशे गट-, जो हैं उसके बहुत गठे हुए, मजबूत और टिकाऊ होते हैं। ठीक है, साल में दीमक बहुत कम लगती है, नहा के बराबर लगती है। आम भूसे के रंग के जैसी लकड़ी होती है। ठीक है, इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर भी होता है। ठीक है, और जो इसके छिद्र होते हैं बहुत ही टेंशनाइड होते हैं, तनावपूर्ण होते हैं, और लकड़ी अन्य लकड़ियों के मुकाबले हल-, हल्की होती है, लेकिन बहुत हल्की नहीं होती है। देवदार, इनकी लंबाई और पत्तियां नुकीले होती हैं, हल्के पीले रंग की और बहुत टिकाऊ होती है। इसकी गंध बहुत आती है। देवदार के रेशे बहुत पास-पास होते हैं और यह बहुत हल्की लकड़ी होती है, इस पर कार्य करना बहुत आसान होता है। चीड़, इसकी लंबाई अधिक होती है और यह भूरे लाल रंग की होती है। ठीक है, चीड़ का भी बिल्डिंग में आपके जो बिल्डिंग बनती है, जो आपने मेज बनाते हैं, लकड़ी बनाते हैं या आपका अलमारी बनाते हैं, अलमारी में साइड में बीडिंग लगती है, फट्टी देखी होगी लगती है, है ना, फन्नी सी, तो वो क्या करते हैं, वो उसकी चीड़ की लगती है। उसके बाद बात करते हैं मेसोनरी। तो मेसोनरी क्या होता है, ईंट या पत्थर, इनको सबको गारे मसाले से जोड़ना मेसोनरी कहलाता है। ठीक है, यह दो प्रकार की होती है, स्टोन मेसोनरी या ब्रिक मेसोनरी, जहाँ पर ईंटों को चिनाई के दौरान गारे से, ए, गारे या मसाले से मिला के लगाया जाता है तो ब्रिक मेसोनरी कहलाती है। और जहाँ पर जो स्टोन को जो है गारे और मसाले के साथ मिलाकर अगर लगाया बनाया गया है तो वह स्टोन मेसोनरी कहलाती है। ठीक है, अब ब्रिक मेसोनरी का इस्तेमाल कहाँ होता है, आपका ब्रिक मेसोनरी फर्श में, नींव में, स्तंभ में, मेहराब में, डाट में, आपका सोपान बोलते हैं जीने को या स्टेयर को। ठीक है, ईंट को जोड़ने के लिए सीमेंट, चूना, गारे का इस्तेमाल होता है। उसी तरीके से पत्थर को जोड़ने में भी आपके गारे और चूने का इस्तेमाल होता है। इसमें मेहराब, नींव, धरन, इनमें सब में स्टोन मेसनरी का यूज किया जाता है। महत्वपूर्ण कामों के लिए आपका प्रथम श्रेणी की ईंटें, ईंटों का इस्तेमाल किया जाता है और संरचना में लगाने से पहले ईंटों को साफ कर पानी में डुबोकर पानी छिड़क कर तराई कर लेनी चाहिए और उनकी बंधन सामर्थ्य बढ़ जाती है। यह आपके इनके नॉर्मल प्रिंसिपल हैं। प्रिंसिपल कुछ खास नहीं है। आप लोगों ने जैसे कंस्ट्रक्शन में देखा होगा कि जब भी हम ब्रिक का कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उसकी अच्छी से तराई करते हैं और ब्रिक को डुबो कर ही यूज किया जाता है, जिससे उसका पूरा मॉइस्चर संतृप्त हो जाए और ऐसा ना हो कि जो हम प्लास्टर लगा रहे हैं उसका पानी वह सोख ले, नहीं तो प्लास्टर फिर आसानी से जुड़ नहीं पाएगा। ठीक है, उसके बाद कुछ टर्म्स हैं जो टेक्निकल टर्म्स यूज होती हैं मेसोनरी में, तो उसकी बात करते हैं। तो बैकिंग या बैक, ठीक है, तो दीवार की आंतरिक सतह जो वायुमंडल में ना खुली हो वह क्या कहलाती है, बैक कहलाती है या पिछाड़ी कहलाती है। ठीक है, कोई दीवार है, देखिए कोई दीवार है ऐसे, ठीक है, और इसकी ये आगे तक बनी हुई है या इसका वायुमंडल में खुली नहीं है ये वाला पोर्शन, तो यह क्या कहलाएगी, बैक कहलाएगी। ठीक है, उसके बाद फेसिंग, दीवार का जो बाहर का पोर्शन हो, ठीक है, दीवार का जो बाहर का पोर्शन हो वो क्या कहलाएगा, ये वाला पोर्शन फेसिंग कहलाएगा। ठीक है, उसके बाद दीवार की आंतरिक फलक या बाह्य फलक के बीच में जो भाग होता है वो क्या कहलाता है, हर्टिंग कहलाता है या भरत कहलाता है। तो ये क्या होता है, देखिए ये दो दीवारें हैं, इसके बीच का ये जो पोर्शन है, मान लीजिए कोई दो दीवार के बीच में गैप है, तो ये पोर्शन क्या कहलाएगा, भरत कहलाएगा या आपका हर्टिंग कहलाएगा। ठीक है, दो या दो से अधिक ईंट और पत्थरों के जो ज्वाइंट होते हैं वह क्या कहलाते हैं, जोड़ या आधार कहलाते हैं। तो देखिए ये है और ये है, अब इसमें यहाँ पर ईंट है, यहाँ पर ईंट है, तो ये क्या पोर्शन हो गया, जोड़ हो गया। ठीक है, रद्दा क्या होता है, एक ईंट ये है, उसके बाद ऊपर चढ़ेगी तो पहला लेयर ये और दूसरी लेयर ये, तो ये कहलाएगी रद्दा कहलाएगी। ईंट की हाइट कितनी होती है, 10 सेंटीमीटर, मैंने बताया था। ठीक है, तो उसकी हाइट कितनी हो जाएगी आपकी, ठीक है, 10 सेंटीमीटर मसाले की ऊंचाई के बराबर, ठीक है, सात होती है, तो यह आपका रद्दा कहलाएगा। ठीक है, तो इसमें लिखा है ईंट या पत्थर की क्षैतिज परत रद्दा कहलाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ईंट चिनाई में प्रत्येक रद्दे की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर मसाले की ऊंचाई के बराबर होती है। जिस रद्दे में समस्त ईंटों, पत्थर पट तथा उनकी लंबाई में लगाए जाते हैं वह रद्दा पट्टी रद्दा कहलाता है तथा जिस रद्दे में समस्त ईंटों या पत्थरों का अधिकतम लंबाई फलक के अभिलंब दिशा में, ठीक है, लगाई जाती है वह रद्दा हेड रद्दा कहलाता है, ठीक है। अब देखिए इसमें बहुत सारी चीज़ें बताई गई, हेड रद्दा भी मिला दिया गया है और अभिलंब दशा में और रद्दे की बात भी की गई है, स्ट्रेचर रद्दा की बात की गई है। तो यहाँ पर सिर्फ आप इतना समझिए कि रद्दा क्या होता है। यह टर्म्स पेपर में नहीं आएंगे, बट कभी-कभी होता है कि लिख देता है कि इन पदों को एक्सप्लेन कीजिए या निम्न बिंदुओं को समझाइए। तो रद्दा क्या होता है, ये पहली लेयर, इसके ऊपर की लेयर, ठीक है। तो ये, ये पहला रद्दा और ये दूसरा रद्दा और ये उसके ऊपर तीसरा रद्दा, ठीक है, चाहे वो हेडर में हो चाहे वो स्ट्रेचर में हो। अभी हेडर और स्ट्रेचर की बात आगे करेंगे। अब बात करते हैं बॉन्ड की। तो जो चिनाई करते हैं वह किस चाल में कर रहे हैं, है ना। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, कोई ईंट अगर ऐसे रख रहा है और ऐसे ही ऐसे रखता जा रहा है, ऐसे ही ऐसे रखता जा रहा है, और कोई एक आदमी ईंट ऐसे ऐसे रखता जा रहा है, है ना, तो जो मेथड हैं वह क्या कहलाते हैं, बॉन्ड या चाल कहलाते हैं। उसके बाद ईंट की लंबाई की दिशा में ईंट का काटा गया वह भाग, ठीक है, जो एक फलक बिना कटी रहे वह क्लोजर कहलाती है, डेली कहलाती है। देखो क्या होता है, जब हम लगातार ईंट ऐसे जोड़ते रहते हैं तो उसमें एक छोटा सा गुटका लगा देते हैं, तो यह क्या कहलाता है, क्लोजर कहलाता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं किंग क्लोजर। तो ईंट की एक फलक के मध्य में देखिए किंग क्लोजर क्या होता है, यह ईंट है और ऐसे ऐसे जाएगा और ऐसे कट जाएगा, तो ये जो कटा हुआ पोर्शन है यह पूरी ईंट क्या कहलाएगी, किंग क्लोजर कहलाएगी, ठीक है। क्वीन क्लोजर क्या कहलाएगी, जब ईंट को हम बिल्कुल आधे से काट देते हैं, ये ईंट है और ईंट को ऐसे काट दीजिए, तो यह क्या कहलाएगा, क्वीन क्लोजर कहलाएगी। उसके बाद ये ईंट है, इसके ऊपर आपने देखा नाम लिखा रहता है, है ना, कुछ भी लिखा रहता है ए बी सी, तो ये जो गैप है यह क्या कहलाता है, डिब्बी या फ्रॉक कहलाता है, ठीक है। इसको क्या करते हैं, यह की की तरह काम करता है, चाबी की तरह काम करता है, ज्वाइंट की तरह काम करता है। उसके बाद कुनिया या क्वीन, अब दीवारों में जब कोना बनाते हैं तो हम कुनिया पत्थर का यूज करते हैं, ठीक है। प्लिंथ, भूमि जब, जब ग्राउंड लेवल से थोड़े ऊपर जहाँ पर ईंट का बेस बनाते हैं, एकदम से ज़मीन से ईंटें लगाना नहीं शुरू कर देते हैं, हम पहले नींव डालते हैं, नींव के बाद उसमें भराई करते हैं, भराई के बाद बीम डालते हैं, है ना, और बीम के ऊपर जब घर बनाते हैं तो वह क्या कहलाता है, कुर्सी कहलाती है या प्लिंथ कहलाता है, ठीक है। यहीं से आपका स्टेयर ऊपर आपका शुरू होता है। आप जब घर में एंटर करते हैं तो ऐसा नहीं है ज़मीन से ही डायरेक्ट एंटर कर जाते हैं, आपको थोड़ा पैर ऊपर रखना पड़ता है। तो जो थोड़ा पैर आप ऊपर रखते हैं वह उसका क्या कहलाता है, कुर्सी कहलाती है। इसी तरीके से जो हमारी विंडो होती है उसका जो टॉप पोर्शन होता है विंडो का, जहाँ पर जो विंडो होती है वह जो रखी होती है तो वह क्या बोलते हैं, उसको कुर्सी बोलते हैं। देखिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ, ये विंडो है और ये आपकी ऐसे ऐसे दीवार चली गई है, ये पूरा ये दीवार है, यहाँ पर ये विंडो लगी हुई थी, ठीक, इधर भी दीवार है, ठीक है, यहाँ नीचे भी दीवार होगी ऐसे लगातार, इसके नीचे भी यहाँ दीवार होगी। ठीक है, तो ये विंडो है, तो ये विंडो में जो ये वाला पोर्शन है यह आपका क्या कहलाएगा, आपका सिल कहलाएगा। ठीक है, उसके बाद कार्निश। ठीक है, तो कार्निश क्या होता है, जब संरचना का जो टॉप पोर्शन होता है तो उसमें सजावटी तरह से कार्निश बनाया जाता है, इसको कंगूरा बोलते हैं। देखिए मैं बता देता हूँ आपको, कॉर्निश या कंगूरा। कंगूरा कैसे आपको पता चलेगा, तो देखिए, देखिए जब आप घर बनाते हैं सबसे टॉप पोर्शन आपका होता है, तो उस टॉप पोर्शन में जब एकदम छत आने वाली होती है तो वहाँ पर हल्का सा पोर्शन ऐसे निकालते हैं और ऐसे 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 एक डिज़ाइन सी बना देते हैं। अधिकतर आपने महलों में देखी होगी इस टाइप की डिज़ाइन, तो इसको क्या बोलते हैं, कॉर्निश बोलते हैं या आपका कंगूरा बोलते हैं। उसके बाद बात करते हैं दाब रद्दा। तो कॉर्निश रद्दे को गिरने या उसको, उसकी सुंदरता को बचाने के लिए उसके ऊपर एक रद्दा लगाया जाता है जिसको ब्लॉक, ब्लॉकिंग कोर्स करते हैं। उसमें होता क्या है, जब हम कॉर्निश को ज़्यादा आगे बढ़ा देते हैं, होता यह है जब कॉर्निश ऐसे डिज़ाइन में होती है इस तरीके से, इस तरीके से, तो इसके ऊपर एक रद्दा लगाना पड़ता है जो बहुत लंबाई तक अंदर को जाता है। अगर ऐसा नहीं होगा तो यह कॉर्निश नीचे गिर जाएगी, तो इसलिए इसको बोलते हैं ब्लॉकिंग कोर्स या दाब रद्दा। उसके बाद बात करते हैं मुंडेर की। तो चपटी छत के चारों ओर मुंडेर या पैरापिट जो आपकी छत होती है इसके चारों ओर एक दीवार बनाई जाती है जिससे कोई बाहर को ना गिर पाए, है ना, और एक आधार भी प्रदान होता है बिल्डिंग को, छत को आधार प्रदान होता है। ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, मुंडेर बोलते हैं, पैरापिट बोलते हैं। इस मुंडेर, जो मुंडेर बनाते हैं इसके ऊपर हम क्या करते हैं, कोपिंग बनाते हैं। तो कोपिंग से क्या होता है, जैसे मैं मुंडेर का आपको सेक्शन दिखाना चाहता हूँ, यह एक मुंडेर है, ठीक है, ऐसे पैरापिट वॉल है। अब मान लीजिए पैरापिट वॉल पे बारिश हुई तो पानी इधर जाएगा या इधर जाएगा, किधर भी जा सकता है, तो छींटे पड़ेंगे। तो हम क्या कर देते हैं, इसके ऊपर एक ऐसे तिकोनी सी डिजाइन बना देते हैं इस तरीके से। तो अब पानी आधा इधर चला जाएगा और आधा इधर चला जाएगा और इसके ऊपर नहीं रहेगा। ठीक है, उसके बाद जो ड्रिप रद्दा, ड्रिप कोर्स होता है, इसमें क्या होता है, जो मुंडेर होती है उसमें कोई कोपिंग होती है, कोपिंग के नीचे जो पानी हम निकालते हैं तो उस पानी निकालने के लिए एक खांचा तही बना दिया जाता है जिससे आपका बहुत आराम से उसका वाटर जो है वो नीचे निकल जाता है। इसको बोलते हैं ड्रिप कोर्स। आप लोगों को इतना बहुत डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है, चूँकि आपकी बुक्स में ये सब दिया हुआ था, इसलिए मैंने आपको ये सब बता दिया है। ठीक है, अब बात करते हैं ईंट की अवयव, ईंट के एलिमेंट्स क्या होते हैं? तो ईंट को अवयव जो है वो दो प्रकार के होते हैं। इसमें चालें होती हैं, एक फ्लेमिश बॉन्ड होता है। फ्लेमिश बॉन्ड दो प्रकार का होता है, एक आपका डबल फ्लेमिश बॉन्ड, एक आपका सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड। तो आपको देखिए, ये आपको फिगर याद रखना है, डबल फ्लेमिश बॉन्ड कैसे चलेगा। तो यहाँ देखिए, ये एक ईंट है, ये आधी ईंट है, तो कितनी हो गई, डेढ़ ईंट हो गई। उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा टुकड़ा आ जाएगा, है ना, जिसको क्वीन क्लोजर बोलते हैं, ठीक है। ये टुकड़ा आ जाएगा, रद्दा आ जाएगा, और उसके बाद फिर ये एक ईंट हो गई और ये दो ईंट हो गई, ऐसे टूटे टुकड़ों में, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। तो यह लगातार इस प्रकार से बनते रहेंगे। ये ऑड कोर्स है, ये इवन कोर्स है, मतलब पहली, पहला रद्दा, दूसरा रद्दा, तीसरा रद्दा, चौथा रद्दा। तो पहला रद्दा ऐसा होगा, ठीक है, और दूसरा रद्दा ऐसा होगा, फिर तीसरा रद्दा ऐसा होगा, चौथा रद्दा ऐसा होगा। तो ऐसी सिचुएशन क्या कहलाती है, डबल फ्लेमिश बॉन्ड कहलाती है। इसको वर्ड में आप ऐसे कह सकते हो कि बॉन्ड में प्रत्येक रद्दे में एक हेडर और दूसरी टूटी हुई ईंट लगाई जाती है, ठीक है। प्रत्येक रद्दर में एकांतर हेडर ईंट अपने रद्दे वाले पट्टी के ईंट के मध्य में आती है। ऊर्ध्वाधर जोड़ तोड़ने के लिए दृश्य एकांतर रद्दों में कोनिया हेडर के पश्चात मादा डेली लगाई जाती है, जैसे मैंने बताया था, ठीक है, वो लगाई जाती है। उसके बाद बॉन्ड देखने में अंग्रेजी बॉन्ड से सुंदर दिखाई देता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसमें जो मैंने आपका कुछ है नहीं, इसमें आपको बस ये फिगर याद रखना है कि आधी ईंट लगेगी, आधी ईंट के बाद पूरी ईंट लगेगी, फिर मादा डेली लगेगी, है ना, और उसके बाद फिर ईंट लगेगी, फिर मादा डेली लगेगी, फिर ईंट लगेगी। इस तरीके से आपका डबल फ्लेमिश बॉन्ड बनके तैयार हो जाता है। सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड में कुछ नहीं है, आपका एक ईंट ऐसे लगेगी, फिर मादा डेली लगेगी, फिर आपके डबल ईंट लगेगी, ठीक है, इस तरीके से। तो अंग्रेजी ताल की तरह इसमें फ्लेमिश बॉन्ड होता है। उसके बाद स्ट्रेचर बॉन्ड क्यों क्या होता है, इसमें कुछ नहीं होता है। दस दस सेंटीमीटर की नॉर्मल देखिए ये वाली दीवार है, अगर हम इसमें दो रद्दे दिखाएं, अगर सिंगल रद्दा भी दिखाएं तब भी हमारी बात बन जाएगी। देखिए यहाँ पर ये ईंट हम ये वाली ये वाली हम अगर हम ऐसे ऐसे रखते चले जाएं ऊपर नीचे जैसे जैसे लेयर में रखी हुई है, जहाँ पर हम बाहर से देखें तो ईंट का सिर्फ चौड़ा पोर्शन दिखाई दे रहा, हर जगह आपको ईंट चौड़ाई में दिखाई दे रही है, उसका चौड़ा वाला पोर्शन दिखाई दे रहा, तो यह क्या कहलाएगी, आपकी स्ट्रेचर बॉन्ड कहलाएगी, ठीक है। यहाँ पर दो रद्दे हैं, दो रद्दे होना कोई ज़रूरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये देखिए मैंने यहाँ पर दूसरे फिगर में भी दिखाया है कि आपको ऐसे आपको दिखाई देगा। देखो हर जगह चौड़ा वाला सरफेस जो है वो आपको दिखाई दे रहा है, ये है आपका क्या स्ट्रेचर बॉन्ड। उसके बाद हेडर बॉन्ड में क्या दिखाई देगा, जो आपका छोटा वाला पोर्शन है वो दिखाई देगा। क्योंकि जो स्ट्रेचर बॉन्ड है यह हमेशा मैक्सिमम जो आप मिनिमम जो है वो 10 सेंटीमीटर का हो सकता है। देखिए वो कैसे, वो मैं बता देता हूँ। देखिए कोई ईंट ऐसे रखोगे, अगर आप ऐसे ही ऐसे रख रहे हो तो मिनिमम कितना होगा भाई, ऐसे ऐसे रखते चले जाओगे, ऐसे ही तो ईंट रखते चले जाओगे, ठीक है।
देखो यहाँ पर ये ईंट रखी भाई किसी ने, उसके बाद ऐसे रखी, फिर ऐसे रखी, फिर ऐसे रखी, फिर ऐसे रखी। अब हमें तो ये स्ट्रेचर बॉन्ड कंप्लीट हो गया, लेकिन अब इसके बाद ईंट की थिकनेस क्या बचेगी, चौड़ाई वाला पोर्शन तो कितना होगा, दस ही सेंटीमीटर का तो होगा, इससे ज़्यादा तो होगा नहीं। ये वाला पोर्शन भी दस सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो जो स्ट्रेचर बॉन्ड की जो ब्रिक होगी उसका जो थिकनेस है वो मिनिमम दस सेंटीमीटर का हो सकता है, ठीक है। और जो हेडर है, हेडर चूँकि दूसरी तरीके से रखी जाएगी तो उसका क्या होगा, बीस होगा, बीस सेंटीमीटर का होगा। तो हेडर बॉन्ड मैं दिखा देता हूँ, देखो ये आपका हेडर बॉन्ड यहाँ से दिख रहा है, तो ये पूरी ईंट है, यहाँ पर देखिएगा, ये देखो ये पूरी ईंट रखी हुई, तो ये इसकी चौड़ाई कितनी होगी, बीस सेंटीमीटर है ना, जैसे आप लोग समझ रहे होंगे। देखिए सारी ईंट चौड़ाई में रखी हैं, तो यह तो जो हेडर बॉन्ड होगा उसका जो थिकनेस होगा वह कितना होगा, बीस सेंटीमीटर, और जो आपका स्ट्रेचर बॉन्ड होगा उसका थिकनेस कितना होगा, मिनिमम दस सेंटीमीटर, है ना। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इस तरीके से आपका यहाँ पर ये आपका हेडर बॉन्ड दिखाई देगा। देखिए सारे हेड दिखाई दे रहे हैं, ये ब्रिक का हेड होता है इसलिए इसको हेड बोला जाता है, और स्ट्रेचर बॉन्ड में ब्रिक की लंबाई दिखाई देती है तो उसको स्ट्रेचर बॉन्ड बोला जाता है। इस तरीके से आपका जो पहला चैप्टर है वह ख़त्म होता है, ठीक है। मुझे आशा है आप लोगों ने जो ये दोनों प्रीवियस क्लास और यह वाली क्लास बहुत अच्छी तरीके से देखेंगे, समझेंगे, पढ़ेंगे। इसके बाद मैं आपका अगला चैप्टर कुछ दिनों में आपके आप यूट्यूब लेक्चर पे डालूंगा, और आप उन सभी लेक्चर्स को बहुत अच्छी तरीके से देखिए, नोट्स बनाइए और समझिए, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत हो, आप लोग कमेंट बहुत कम कर रहे हैं, तो आप लोग कमेंट करिए, उसमें जो क्वेश्चंस हैं वो भी पूछिए, उन क्वेश्चंस के आपके जवाब देने में हमें भी प्रसन्नता होगी, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।